गुजराती और bihari हैं तो लेकिन दोनों हिंदुस्तानी ही, फिर ये भेदभाव क्यों? क्यों जाति पूछकर ही किसी के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है और ऐसा होना नहीं चाहिए। नमस्कार, स्वागत है आपका Bharat Live टीवी के इस यूट्यूब चैनल पे। ये सब बातें जो मैंने कही हैं वो जन अधिकार पार्टी के संरक्षक और मधेपुरा से सांसद पप्पू यादव ने कहा है गुजरात दौरे के दौरान। उन्होंने कहा है कि आज गुजरात जो डेवलप हो चुका है इसमें bihariyon का भी खून पसीना है, उनका भी पैसा लगा हुआ है इसमें। वो यहाँ पर आते हैं, पढ़ते हैं, अपना पैसा लगाते हैं और इसी कारण गुजरात आज डेवलप है। उन्होंने इस बात की निंदा की है कि यदि जाति पूछकर किसी का बलात्कार होने लगे तो ये गलत बात है और bihariyon को सौंप दिया जाए गुनहगार, bihari इसे छोड़ेंगे नहीं, bihari खुद गुस्से में है। और भी क्या कुछ कहा है उन्होंने, सुनिए इस बातचीत के दौरान।
किसी न किसी इशू को लेकर, कभी महाराष्ट्र में निशाना, कभी मणिपुर में, कभी असम में, कभी दिल्ली में, कभी साउथ में, और फिर 32 साल 33 साल के बाद गुजरात में। हर bihari इसको खत्म करने को तैयार है, कोई एक bihari इसके पक्ष में नहीं है। इस घटना के पक्ष में आप दे दो bihariyon को, इसको खत्म कर देगा। लेकिन उसके बाद आप निशाना बनाना शुरू किए। 3 दिनों तक आप सोए रहे सरकार, और 3 दिनों के बाद आपकी नींद टूटती है, आप गलतियां ढूंढना शुरू कर देते हो। अल्पेश ठाकुर की गलती है या किसकी गलती है, कानून सर्वोच्च है ना जी, संविधान से बड़ा तो कोई नहीं है ना। संघीय व्यवस्था में सबको अधिकार है। आज जो गुजरात डेवलप हुआ है, जिन गुजरातियों के कारण जो बाहर में, विदेशों में, देश के अन्य हिस्सों में जाकर के उन्होंने जो व्यापार किया है, मेहनत किया, आज उसके कारण है कि गुजरात बहुत डेवलप किया। हम सब जगह निर्माण में भी लगे रहते हैं, बिहार और यूपी के लोग। हम 20,000 करोड़ रुपया एजुकेशन पर देते हैं, हम IT service sector में हम 10,000 करोड़ से ऊपर देते हैं, हम मजदूरी करने जाते हैं तब हम देते हैं। और उसके बाद आप जिस तरीके से सरकार एक साजिश के तहत, और बाद में साजिश को आप राजनीति का खेल, गंदा खेल खेलने लगे। बेटियों के सवाल पर भी राजनीति का गंदा खेल खेलेंगे ये पॉलिटिशियन और चुप रहेंगे। आप GANGA माई को बुलाने पर चले जाते हैं बनारस और फिर यहाँ चुप रहते हैं, मौन रहते हैं।
हिंदुस्तान का कोई आदमी इस घटना पर चुप नहीं बैठ सकता। निर्भया और दामिनी पर कोई आदमी चुप नहीं था हिंदुस्तान का। हर आदमी ऐसे घटना की निंदा करता है और ऐसे लोगों को।
जिस तरह से आपने सुना किस तरह से पप्पू यादव वहां पर सलाह दे रहे थे, साथ साथ गुजरातियों को उनके घर में ही घुसकर किस तरह से बता दिया है कि bihari ही हैं वो जिनके कारण आज गुजरात डेवलप हो चुका है और इस डेवलप्ड गुजरात में bihariyon की जगह है और ये कोई छीन नहीं सकता है। अब जिस तरह से ये जो मुद्दा गर्म हो चुका है, इस पर सियासत हो रही है। खैर सियासत नहीं होनी चाहिए, ये पप्पू यादव ने भी कहा है। लेकिन अब देखने वाली बात यह हो कि जब ये मामला हाईकोर्ट तक जा चुका है, क्या फैसला निकल के आता है और जिस तरह से bihariyon को खदेड़ा गया है, क्या फिर से bihari गुजरात जा पाएंगे और गुजरात में जाके जिस तरह से वो कारोबार कर रहे थे वो कर पाएंगे? इन तमाम मुद्दों पर हमारी नज़र बनी हुई है। जैसे ही कोई अपडेट निकल के आता है, जैसे ही फिर कोई मंत्री दौरा पर जाते हैं या कोई सांसद महोदय दौरा पर जाते हैं, कोई बात को रखते हैं अपनी, उन बातों से भी हम आपको अवगत कराएंगे। जो है Bharat live टीवी के इस यूट्यूब चैनल से। धन्यवाद।
हमारे Facebook पेज को लाइक करें, Twitter पर फॉलो करें न्यूज़ बिहार लाइव और साथ ही साथ हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।